सिक्ष देखिए क्या करा तीन सिक्षे दिएगा है एक सिक्षा के दोनों और चित की है और दूसरा सिक्षा अभिनत है जिसमें चीत 75 प्रतिशत बार प्रकट होता है और तीसरा अनभीतन है अनभीतन सिक्षा है है न जी चलिए अनभीनत होगा न जी अनभीतन लिख दिया है अनभीनत न अत्त यहां होगा यहां न अत्त होगा इसलिए न पढ़ने में दिक्कत होगया अनभीनत सिक्षा तीन प्रकार के सिक्षा है ठीक है तीनों में से एक सिक्के को या दिर्शा चुना गया और उसे उछाला गया यदि सिक्के पर चित प्रकट होता हो तो क्या प्राइकता है कि वह दोनों चित वाला सिक्का है यानि कि दोनों चित वाला यानि कि पहला वाला सिक्का है में यहां पर कहने का मत्तबियान हैं, revenneOR को समझे, तीन प्रकार के सिक्षा हैं, एक सिक्षा जिसके दोनों और चित हैं, दूसरा जो है आभिनत है ठीक है जिसमें tra- troop dose शथ बार चीता सकता है और तीस्रा जो है वह अन भीनत है ठीक है तो तीन प्रेकार के सिक्क्य है तो मैं यहापे मान लेता हूं कि माना तीन घटनाए होंगी ना E1 E2 और E3 और E3 घटनाए घटनाए करमसा करमसा पहला जो रहते हैं दोनो और चित वाला सिक्का दोनो और चित वाला सिक्का अच्छा दूसरा जो है आभिनत आभिनत सिक्का और तीसरा जो है वा अनभीनत सिक्का चुनने को प्रदर्शित करती है यह हम लोग मालेत है E1 E2 E3 और C घटना है तो अगर हम लोग E1 की प्राइक्ता बात करें यानि कि सिक्का चुनने की प्राइक्ता पहला वाला सिक्का या दूसरा वाला सिक्का या तीसरा वाला सिक्का तीनों में से कोई भी सिक्का चुनिएगा तो उनकी प्राइक्ता एक बटा तीन, एक बटा तीन, एक बटा तीन, एक बटा तीन ही होगी चलिए आपर मान लेता हूं कि घटना A किसको प्रदर्शित करती है तो घटना A यहाँ पर हम लोग मान लेते हैं कि सिक्के पर चित प्रकट होने को प्रदर्शित करती है सिक्के पर चित आना इसको प्रदर्शित कर रहा है तो अगर हम लोग A by even की बात करेंगे तो दोनों और जब चित है तो उसकी इवन जो इवन यहां देख रहा है जो पहरे वाला सिक्का जो है उसके दोनों और चित है तो उसकी प्रेक्टा तो एक हो जाएगी जो कि चित है दोनों और है और चित आएगा है एवाई-e2 तो इसका 75% चांस है न आपके question में कह रहा है 75 प्रतिशत यानि 75 बट्टा में 100 यहां 3 और यहां 4 तीन बट्टा 4 इसकी प्रज़ता होगे अच्छा ए बाई ए 3 चलिए तो सिक्क्या हम लोग चुन रहे हैं तीसरे प्रकार का यानि कि अन्भीनत सिक्का है अन्भीनत सिक्का है यानि कि एक तरफ शीत के तरफ पठ होगा उससे कोई दिक्कत है तो इसकी प्राइक्ता यहां चीताने की प्राइक्ता एक बटा दो हो जाएगी चलिए तो हमें एक सिक्का जो चुनना है किस सिक्के की प्राइक्ता यदि सिक्के पर चित प्रकट हो तो क्या हो जाएगा यहनि कि पहला वाला सिक्का होगा और उस पर चित आएगा इसकी प्राइक्ता क्या हो जाएगा इवन की प्राइक्ता इंटू में एबाई इवन की प्राइक्ता बटा में इवन की प्राइक्ता इंटू में एबाई इवन की प्राइक्ता प्लस इटू की प्राइक्ता इंटू में एबाई इटू की प्राइक्ता प्लस इथरी की प्राइक्ता इंटू में by e3 की प्राइक्टता चलि दखिए क्या हो जाएगा है यहाँ पर क्या हो जागा इसका मां दिखिए 1 बटा 3 और इसका a by e1 का फिन नीचे अब रखते हैं एक बटा 3 गुना 1 पलस e2 की प्राइक्टा हमारे पास है ब्ट्ता-चार और ये बाई इसका एट्टा-चो की सादी एक बट्टा-थीन है कि एट्टू की प्रहक्ता है एक बट्ता-थीन-प्रषट और 2ग अे नीचे सभसे थीन वेन ने थीन-वेच जीन-द चैनल ハक-फट्ता-चार-प्रचोंरब यह पट्वाट तीन कट गया ऊपर एक और नीचे इसको किल से जोड़ देते हैं हुँ आद चार हो जाएगा चार प्लस तीन प्लस दो तो है यह चार ऊपर चला जाएगा और नीचे चार बट्टा में नौ इसकी प्राइक्ता आ गई समझ गें पूसर नमबर